जो कुछ भी मैं करने जा रहा हूं जितने भी पोज हैं मैं एक से दो बार करके दिखाऊंगा एक बार में हो सकता है आपको कंसर्प कुना प्लियर हो यह आप कहें की एक्साइज कर रहा है कि समन में स्पॉंडलाइटिस और इस नॉर्मली इस वी कॉल्ड श्रेचिंग एक्सराइज और मैं दो हजार चार से कर रहा हूं और आज तक आगया मुझे सिविए रस पांडलाइटिस ती मैं सिविए रस पांडलाइटीस तो यह बाहर नहीं आया बल्कि कोई भी आज तक हमको हो जाना है और गर्दल को कि इतना आप लिफ्ट ले जा सकें तो फिर धीरे से राइट ले जाएए तो फिर इसी को लेफ्ट ले जाएए तो फिर लाइए राइट एक सबसे बड़ा कंफूजन होता है लोगों को स्वास कबले और कल्षून तो सिंपल इसका एक ठेवरी है कोई ज़्यादा इस पर स्ट्रेस दिन की जो होते हैं जब आपका बॉड़ी फैले स्ट्रेश की तो स्वास अंदर लाएगा अजब कॉंट्रेक्ट हो बादी तो स्वास बाहर आएगा यह जश्ट एक फिंकिंग अपने दिमांग में रख लीजे यह अपने आप होते चला है इस पर ज्यादा जोड़ देने की जिरूत नहीं है उसके बाद अब गर्वन को पीछे ले जाई है इस सामने लाएगे पीछे कि माएं कि कोशिशों कि यह कांग कर लो यहां चूँ जाए लेकिन कर्या उठा तर्पे लिए कि उसके बाद नहीं कि यह वाली लोग कराते हैं लेकिन लोग कड़के जीट से नहीं फिर उसके बाद अपोजिक्ट यह सब के लिए छे-छे बार होगा कि मैं दो-दो बार करता हूं कि उसके बाद हांथों को कि यह वी कराते हैं कि रिवर्स पार इस प्रॉप सागे ले लिए रिवर्स कि यह थोड़ा सा इंप्रूमेंट राइस को आप बता है कि कराते हम यह हो गया उसके बाद हाथों कहीं करके देजाएं सिद्धा कि यह भी छे बार वहना चाहिए आप पुड़ा उपर जाए और कि यह भी बारोड से एक बारोड फिर उसके बाद इस ट्रेचिंग जैसे आप तारासान उगर रकर आते हैं पर यह पर ख़़ा हो करके फिर एक बारोड फिर यह पल्यकुर्ट पर यह पर यह पर यह पागली आप धो कि अब इसके बाद जो है सिधाव यह सब सुछ में खतम हो गया अब सीधा बैठ चाहिए कि अब अब कर आपको नहीं पुसी वालका वालो कि इसमें एकी चीज है सावधानी हिल सटा रहना चाहिए इनी सटी रह कि अब और उसके बाद डिजोग यह करते हैं कि कराता है चालीस पचास बाल करें यह जो है यह जिनलियों का यह भी चालीस पचास बाल और उसके बाद एक पैर आगे एक पैर यह यह प्यास अ कि इसमें अलग नहीं होना चाहिए यह साउधानी रखने को हुए कि समय कितना हो रहा है बता दीजेगा अगर ज्यादा हो तो उसको टाग दीजेगा फिर दुबारा कीजेगा कि यह होने के बाद फोड़ा साब बोलिए यहां पर टाइट करने के लिए इसको अंदर खीच करते हैं कि फिंचे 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 इससे क्या है इसमें इस्टेंट और यहां का इस्टेंट पड़ेगा यह करने के इसको राउंड जिखुमाद कि दो चीजए एडिस लुए यह जो है दोने इसके बाद उंगलियों में अक्सर रहां दर्द होता है कलाई में दर्द होता है इसके लिए उंगलियों को फैला करके इसको जबद्यस्ती बंद करें मतलब आप उसको टाइट रखने के कोशिज क कीजिए लेकिन साथ साथ उसको बंद कर दें की कोशिच कि खोली है तो जटके से खुले है कि अब यह करने के बाद फिर इसको ट्विश्ट कि अब इसके बाद जो है सीधार लेट जाई है लेटने के बाद हाथ दूनों 90 डिगरी पर ओचाएगे ऐसे नहीं ऐसे नहीं यह दोनों बाड़ी के 90 डिगरी पर हो गर्दन सीधी है एक तर अज़ाए कर दो कर दो मैं दो दो बार बता रहा हूँ इसके बाद सीधा पैर को जटकर देखे यहां कीजिए हीप के पास और इसको इधर लेजे ये गर्दन ठीक इसके उल्टा इधर पैर जा रहा है उससे उल्टा गर्दन करेंगे कि अपोजीट हाथ उठे नहीं लेकिन अगर नहीं हो रहा कोई कि यह एक बार ही कर दिये राइट और लेफ्ट उसके बाद यह है कि अधर पैर को बाएं पैर के अल्ठा और उंगली के बीच में फशा दीजिए आइड पैर जाएगा इधर लेट साइड जाएगी नहीं नहीं इससे क्या होगा की इस्पाइनल कॉर्ड जैसे कपड़ा नीच चोड़ते हो उस तरह से स्पाइनल कॉर्ड में ट्विश्ट पड़ेगा इसको एकदम सटा देना है यह देखे यह एकदम सटेगा और हाथ की म इस तिल जहां तक रख सकते रखी है कंधा सटा होना चाहिए जितना हो सकते इसके बाद इसको दोनों को बीच मिलाएगे फिर दसें सेम एक्सल सेम प्रोशीडियूर कि उसके बाद दोनों पैर के बीच में थोड़ा से गैप दीजिए डिर्फिट का सेम जिट्टों वही करना है फिर इसको हीट में सका लीजिए और इसी चीज़ को फिर से रिपीट करना है सब ही क्रिया छेचे बार होगी इसको उठा लिए पैंक पहने थोड़ा दिक्कत हो रहा है कि अगा है कि उसके बाद उल्टा बज़ें आप उल्टा हो करके बनों हाथों को यहां पर लाई है और रब उठाए करना है कि इसको चाहिए कि यह भी छे बार करना है कि फिर आगे से क्यों गर्दन प्राइए कि यह करना इच्छे बार दोनों सब्सक्राइए कि यह करना है फिर आपका पुराना क्रिया भुलंग्यासन कि नाभी को यमीन पर्षट है रहना चाहिए आप दोनों सब्सक्राइए कि यह बगलने है कि एक वार कर दो सब्सक्राइए एक वार का बता दो खाना खाया होगा फिर यह देखे पूसब आप पूसब नाभी जहां तक हो जमीन में सटा रहे है और सब्सक्राइए आप अधिए थिए सब्सक्राइए थे इसको दाइबाया पैर से पीछे मुषीद पर मालना एक एक पैर से करके फिर दोनों पैर से जितना जोर से हो तो दास ओल थेंक यू थेंक यू थेंक यू